नमश्कार आप देखरें वाइबरिंट लाइब न्यूज और मैं हूँ आपके साथ रेखा पाल तमिलनाडू के तंजावर जिले में एक मंदिर की रधियात्रा के दौरान बड़ा हाथसा हो गया तंजावर जिले में रध जुलूस के दौरान ये घटना होई खबरों के मुताबिक बिजली का तार एक कार के संपर्ख में आ गया जिसके बाद ये घटना होई देखते ही देखते कई लोग करिंट की चपेट में आगे जिसके बाद अब 11 लोगों की मौत हो गई है गटना की जानकारी मिलने के बाद पियम मोदी ने दुख जताते हुए सभी मृतिक परिवारों को 2-2 लाख रुपे का मुआज़ा देने का एलान किया है इसके अलावा घायलों की इलाज के लिए 50,000 रुपे प्रुधान मंत्री राष्ट्री राहत कोश से दिये जाएंगे हाथसे में कई श्रद्धालु गंभी रूप से घायल हो गये हैं जिने आनन फानन में नस्दी की अस्पतार में भर्ती कराया गया है तंजावुर के काली मेडु मंदिर में 94 अपर गुरु पूजा उत्सव बनाया जा रहा है इसमें शामिल होने के लिए मंगलवार राथ से ही लोगों की भीर जमा होनी शुरू हो गई थी रधियात्रा एक मोर से गुजिर रही थी इस दौरान व्रत पर खड़े लोग एक हाई वोल्टिश तार की चपेट में आ गया और ये हाथ सा हो गया फिलाल इतना ही देखते रहे है वाइबिंट लाइब निउस निभे सत्य चंता की आवाज